Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग भारतीय ऊर्जा परिदृश्य यानी कि इंडिया Indian Energy Scenario के बारे में डिस्कशन करेंगे कि ये क्या है। मेनली इसमें ये डिस्कस किया जाएगा कि भारत में जो भी ऊर्जा का खर्च है वो कितना है और वो कहाँ-कहाँ से जो है किस-किस स्रोतों के माध्यम से हमको मिलता है। तो देखिए, भारत में जो ऊर्जा की खपत है वो पूरे विश्व के मुकाबले जो है केवल तीन दशमलव आठ परसेंट है, यानी कि तीन दशमलव आठ प्रतिशत है। और ये जो तालिका है ये पुरानी है, लेकिन इससे आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि भारत में जो ऊर्जा है वो कहाँ-कहाँ से हमको मिल रही है। तो देखिए यहाँ पे एक चार्ट बनाया गया है, ऊर्जा का प्रकार लिखा गया है, इकाइयाँ लिखी गई, मतलब उनको मापने की जो यूनिट है वो क्या है और उनके मूल इकाइयों में वो वैल्यू कितनी कितनी दी गई हैं और उनको जो है एम टी ओ ई में आ, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। एम टी ओ ई का मतलब है मिलियन टन तेल समकक्ष। और यहाँ पर जो है एम टी लिखा हुआ है या बी सी एम लिखा हुआ है। एम टी का मतलब आप देखिए मिलियन टन है, बी सी एम का मतलब है बिलियन क्यूबिक मीटर, और एम के डब्ल्यू एच जो लिखा हुआ है वो क्या है, मिलियन किलो वाट घंटे। तो इस तरीके से ये यूनिट्स भी लिखी हुई हैं। और यहाँ प्राथमिक वाणिज्य ऊर्जा का मतलब है प्राइमरी एनर्जी, और ये आपका प्राइमरी एनर्जी का जो है कितना हिस्सा है, यानी कि कुल प्राथमिक ऊर्जा खपत में परसेंट की हिस्सेदारी, यानी कि जो भी हिस्सेदारी है वो कितनी है इस सिनेरियो में ये दिखाया गया है। तो देखिए कोयला है, जैसे कि कह रहे हैं कि मूल इकाई है पाँच सौ एक दशमलव दो मिलियन टन, ठीक है, और उसमें जो है मोट है आपका टू पॉइंट दो सौ पंद्रह दशमलव चार आठ, जिसमें प्राथमिक प्राथमिक एनर्जी की हिस्सेदारी जो है तिरपन दशमलव चार परसेंट है और कुल खपत में कितनी है आपकी thirty nine point five zero. और लिग्नाइट जो है ये भी कोई अलग चीज़ नहीं है, ये भी एक कोयले का ही रूप है जो कि काफ़ी कम मात्रा में है। उसके बाद ऑयल की बारी आती है, यानी कि कच्चा तेल है, फिर प्रा, प्राकृतिक गैसेस हैं, फिर एल एन जी है। एल एन जी का मतलब होता है लिक्विड नेचुरल गैस। फिर इसके बाद है आपका हाइड्रो पावर प्लांट है। तो ये सब कुछ यूनिट्स लिखे हुए हैं, कुछ एक तरफ से डेटा है जो कि आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। उसके बाद जो है यहाँ पर अगर हम बात करें, इनको थोड़ा डिस्क्रिप्शन में बात करें कि कोयले से जो है यानी कि कोल सेक्टर से हमारे पास कितनी एनर्जी मिल रही है। तो देखिए भारत में लगभग जो है अंठावन दशमलव छः बिलियन टन कोयले का विशाल भंडार है, जिसमें से चौवन टन जो है, लगभग चौवन बिलियन टन जो है वो आपका हार्ड कोर है, मतलब जो आप देखते हो ना पत्थर कोयला लोग नॉर्मली नाम लेते हैं, तो वो है। और 4.6 जो है बिलियन टन जो है सॉफ्ट कोयल, जिसमें लिग्नाइट भी आता है आपका, ठीक है ना। तो ये है। और ये दुनिया का पूरा जो है जितना भी कोयला है उसमें सात दशमलव एक प्रतिशत ही है।
और वर्तमान रिजर्व के अनुसार अगर हम भारत में ऐसे ही खर्च करते रहें जो हमारे पास अभी हम कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग जो लगभग 114 वर्ष में हमारा जो कोयले का भंडार है वो खर्च हो जाएगा, जितना भी अभी तक हमारे पास जानकारी है उसके अनुसार। और उसके बाद लिखा गया कि भारत में जो है कोयले के जो विशेष भंडार है वो कहाँ कहाँ पर हैं, जिसमें कि मध्य प्रदेश, उड़ीसा है, झारखंड है, पश्चिम बंगाल है, ये सब स्टेट जो हैं वो शामिल हैं। इसके बाद आता है तेल के बारी। तो तेल का जो भंडार है वो 5.8 बिलियन बैरल है, जिसको अगर मिलियन टन में करें तो 800 मिलियन टन है, जिसमें जो पॉइंट फाइव परसेंट है पूरे विश्व का। पूरे विश्व में आप सोचिए हंड्रेड परसेंट में सिर्फ और सिर्फ कितना है, पॉइंट फाइव परसेंट है जो कि हमारे पास तेल है, ऑयल एक तरफ से रखा हुआ है, जो कि मुख्य जो क्षेत्र है जहाँ पे ये हमारे पास भंडार है बॉम्बे है, असम है और कृष्णा गोदावरी की बेसिक बेसिन है जहाँ पर हम मतलब नदियाँ हैं जिसमें हमारे ये तेल के कुछ कुएं या कह सकते हैं तेल के भंडार जो हैं हमारे पास हैं। वर्तमान की स्थिति में जो है भारत दुनिया का चौथा आ, सबसे बड़ा जो है तेल खपत करने वाला देश है। और जो इसमें हमारी ज़रूरतें हैं, जैसे हमारे चौथे नंबर पर हैं खपत करने में, तो ज़रूरतें भी ऑब्वियस सी बातें ज़्यादा हैं क्योंकि हमारे पास तेल ऑलरेडी जो है बहुत ही कम है, पॉइंट फाइव परसेंट है। तो जो भी हमको बाहर से मंगाना होता है, जिसमें पिछहत्तर परसेंट तेल जो है हम खाड़ी देशों से आयात करते हैं। और उसके बाद जो है जो खपत है वो घरेलू क्षेत्र और उद्योग क्षेत्र में तेल की खपत जो है लगभग चौबीस परसेंट है और परिवहन में भी लगभग बयालीस परसेंट है और कुछ रिजर्व में हम लोग रखे रहते हैं। ठीक है, अब इसके बाद आता है नेचुरल गैस की बात। तो, तो नेचुरल गैस की बात करें तो प्राकृतिक गैस अपने अंतर्निहित पर्यावरणीय सौम्य प्रकृति, अधिक दक्षता और लागत प्रभावशीलता के कारण सबसे पसंदीदा ईंधन बन गया है। यानी कि इस समय इसका जो है प्रचलन ज़्यादा है नेचुरल गैस का, और इसको जो है इक्कीसवीं सदी का ही ईंधन कहा जाता है। अगर हम जो प्राकृतिक गैस है उसको एक सौ इकसठ डिग्री माइनस के एक सौ इकसठ डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करें तो वो लिक्विड बन जाता है। और एक बार वो लिक्विड अगर बन गया तो उस बन गया तो उसका स्टोरेज काफ़ी आसान हो जाता है इन कंपैरिजन टू गैस, और उसको एक जगह से दूसरी जगह यानी कि उसका ट्रांसपोर्टेशन भी बड़ा आसान हो जाता है। ऐसा करने से जो है लगभग 600 गुना हमारा आयात में जो है 600 गुना का हमको फ़ायदा हो जाता है। 600 गुना का फ़ायदा का मतलब कि जितना अगर हम वही गैस में उसको कन्वर्ट करके लेके जाएं तो उसमें जितना हमको कंटेनर लगेगा या जो भी खर्चे होंगे उसमें 600 गुना की कमी आ जाती है।
इसी इसीलिए जो है एलएनजी जो हमारी अभी ऊपर हम बात कर रहे थे कि जो है लिक्विड नेचुरल गैस जो है वो बहुत ही ज़्यादा जहाज़ों में एक स्पेशल कंटेनर में जो है भेजा जाता है, टैंकों में भेजा जाता है। और कंप्रेस नेचुरल गैस यानी कि जो सीएनजी है वो हम लोग नॉर्मली देखें, ये भी आपका नेचुरल गैस के अंडर में ही आता है। और इसको कम दबाव में भी हम इसको लिक्विड में बना सकते हैं, यानी कि एटमॉस्फेयर और जो अंदर का प्रेशर होता है उसमें अगर एक परसेंट का भी डिफरेंस आ जाए तो भी हमारा वो हम क्या होता है, कंप्रेस नेचुरल गैस जो है वो लिक्विड में चेंज हो जाता है। और इसमें मुख्यतः जो है मीथेन होती है, सी एच फोर ही मेनली होती है। और इसको जो है बड़े आराम से वितरण किया जाता है। जैसे कि आप देखते भी हैं कि हमारे घरों में सिलेंडर और सिलेंडरों का साइज़ भी आजकल चेंज हो गया है। जो कमर्शियल सिलेंडर है वो थोड़े बड़े होते हैं, घरों वाले आपके छोटे साइज़ के थोड़े होते हैं, चौदह किलो के आसपास में, और उससे भी छोटे सिलेंडर्स भी आ, मिल जाते हैं आपको अगर मार्केट में देखेंगे। और उनमें देखा होगा आपने कि एक किलो दो किलो लोग मार्केट में जाते हैं सीएनजी खरीदने के लिए, तो वो भी आपको इस अलग से मिल जाता है। अब आ, बात करते हैं कि आ, पूरे भारत में गैस का जो भंडार है वो क्या है, वो तो 1.09 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर है, और जो कि पूरे विश्व का 0.6 परसेंट ही हमारे पास है, ठीक है ना। और उसमें अगर हम उस आ, इसका उत्पादन जैसे अभी हम कर रहे हैं और उसको जिस तरीके से खर्च कर रहे हैं, तो अगर देखेंगे तो लगभग 36 साल में जो है हमारा पूरा का पूरा गैस ख़त्म हो जाएगा। इसका जो हिस्सेदारी है जहाँ से हमको मिल रहा है वो उसमें क्या है, आपका गुजरात है, असम है, नागालैंड है, यहाँ पे ज़्यादातर जो है इसका उत्पादन किया जा रहा है, क्योंकि यहीं पर हमारे इसके रिसोर्सेस ज़्यादा हैं। अब इसके बाद बात करते इसके बाद हम लोग बात करते हैं विद्युत ऊर्जा आपूर्ति की। तो इसमें आप देखिए तो विद्युत ऊर्जा आपूर्ति में हमारी जो क्षमता है वो 31 मई 2010 तक में ये आपको एक लाख इकसठ हज़ार तीन सौ बावन मेगावाट की थी, जिसमें से आपको बताया गया है कि छत्तीस हज़ार नौ सौ तेरह मेगावाट जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, यानी कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक का मतलब पानी से बिजली जो बनती है उसकी थी। और ये जो आपको है थर्मल पावर प्लांट, थर्मल का मतलब जहाँ पे स्टीम से एनर्जी जनरेट की जा रही है, और परमाणु ऊर्जा जो है लगभग 4560 मेगावाट परमाणु ऊर्जा है। और ये जो ऊर्जा है सोलह हज़ार चार सौ उनतीस वो अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी। रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब हो गया आपका विंड एनर्जी हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, टाइडल एनर्जी हो गया, ये सारे क्या हैं अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेस हैं। अब इसके बाद आ, बात करते हैं कि परमाणु ऊर्जा की आपूर्ति यानी कि न्यूक्लियर पावर सप्लाई, इसमें क्या क्या है। वर्त वर्तमान में भारत के अंदर छः स्थानों पे कुल सत्रह परमाणु ऊर्जा इकाइयाँ हैं, यानी कि सत्रह आपके प्लांट ऑपरेट हो रहे हैं और पाँच नए प्लांट जो है निर्माणाधीन हैं, मतलब उन पे परियोजना चल रही है, उनको बनाने की कोशिश की जा रही है। और अभी जो हमारे पास क्षमता है वो कितनी है, चार हज़ार पाँच सौ साठ मेगावाट की है। और इसमें जो है हम लोग इतनी एनर्जी बड़े आराम से अभी भी डेवलप कर पा रहे हैं। और अभी अगर इसको अगर हम देखें कि परमाणु ऊर्जा की जो डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब परमाणु ऊर्जा जो है हमारे कुल ऊर्जा में कितना हिस्सेदारी ले रहा है, तो वो लगभग दो दशमलव नौ प्रतिशत की हिस्सेदारी जो है वो आपकी किसके कारण है, परमाणु ऊर्जा के कारण है। आगे जो है भारत में परमाणु ऊर्जा को विकसित करने की क्षमता प्रतिबंधित है क्योंकि हमारे पास यूरेनियम की पर्याप्त आपूर्ति नहीं है, यानी कि हमारे पास उतनी ऊर्जा यूरेनियम जो है हमारे पास उतना नहीं है, जिसके कारण जो है हमारा लोड फैक्टर जो है वो ख़राब है, काफ़ी जो है डाउन है। भारत में जो भी यूरेनियम उत्पादित किया जाता है उसमें दो से तीन गुना महंगा है, क्योंकि विदेशों में जो खनन है यूरेनियम का, क्योंकि जो हमारे पास भारत में यूरेनियम का खनन हो रहा है उसमें जो यूरेनियम है वो लगभग पॉइंट वन परसेंट है, जबकि विदेशों में जो है वो बारह से तेरह परसेंट होता है। तो इसलिए जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉस्टली है क्योंकि हमको ज़्यादा वर्क करना पड़ रहा है। और जो हमारे पास अभी स्थानीय रूप में जितना भी यूरेनियम उपलब्ध है वो लगभग दस हज़ार मेगावाट के लिए ही उपलब्धता है। इसलिए जो है भारत यूरेनियम ईंधन के लिए जो है अमेरिका मेनली जो है वो अमेरिका पे निर्भर करता है, अमेरिका से उसको ख़रीदता है एक तरफ से कह सकते हैं, और अपना काम जो है आगे उसका इस्तेमाल करके परमाणु ऊर्जा उत्पन्न करता है। अब बात करते हैं पनबिजली पावर सप्लाई यानी कि हाइड्रो पावर सप्लाई के बारे में। तो भारत में जो है हाइड्रो पावर सप्लाई जो है काफ़ी अधिक मात्रा में उत्पन्न की जाती है, उपलब्ध भी है हमारे पास क्योंकि नदियाँ बहुत सारी हैं। तो ये जो है अपनी क्षमता का लगभग साठ परसेंट लोड फैक्टर पे काम करता है और इसमें जो है लगभग चौरासी हज़ार मेगावाट से भी अधिक बिजली का प्रोडक्शन होता है, जिसमें अस्सी प्रतिशत जो है लगभग ब्रह्मपुत्र नदी या सिंधु नदी के या गंगा नदी के घाटों पे, या कह सकते हैं कि गंगा नदी पे पुल वगैरह बना के, ब्रह्मपुत्र पे पुल बना के या डैम बना के इसके जो है उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा लगभग पंद्रह हज़ार मेगावाट जो है लघु पर पनबिजली परियोजनाओं पे के रूप में जो है उसको स्वीकार किया गया है, यानी कि छोटे-छोटे प्लांट्स जो हैं वो बनाए गए हैं। और इस तरीके से यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात यह है कि पनबिजली से जो है हमें एकदम क्लीन, यहाँ पे कोई भी नुकसान नहीं है, कोई भी एनर्जी जलाई नहीं जा रही है, ऊर्जा जो है जलाई नहीं जा रही है। जैसे कि स्टीम पावर प्लांट में कोयला जलाते हैं और फिर उससे धुआं निकलता है, इस तरीके की यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं है। यहाँ पे सिंपली क्या है, पानी का इस्तेमाल करिए, पानी को रोक के रखिए और उसको ऊपर से गिराइए और टरबाइन के ब्लेड्स पे आप क्या करेंगे, पानी गिरेगा, टरबाइन घूमेगी और उससे जनरेटर जुड़ा होता है और हमको जो है इलेक्ट्रिसिटी मिलने लगती है। तो ये सबसे जो है क्लीन है। इसके अलावा अगर बात करें सोलर एनर्जी की तो सोलर एनर्जी और भी ज़्यादा क्लीन है, क्योंकि वहाँ पर आपका एक बार इन्वेस्टमेंट है, उसके बाद उसमें जो है ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता है, क्योंकि उसके रख रखाव में भी उतना खर्चा नहीं होता है, सिंपली हमको बिजली मिलनी शुरू हो जाती है। तो इस तरीके से जो है भारत के कुछ paridrishya हैं ऊर्जा के, कि किस तरीके से जो है कहाँ कहाँ से कितनी कितनी ऊर्जा हमको मिल रही है। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।